दोस्तों, ये है मोटोरोला G31 जिसे मोटोरोला ने एक एग्रेसिव प्राइसिंग के साथ में India में लॉन्च किया है। इसका प्राइसिंग शुरू होता है ट्वेल्व ट्रिपल नाइन से, four G B sixty four G B वाला जो वेरिएंट है उसकी। और ये है Redmi Note 10 जो कि काफ़ी समय पहले India में लॉन्च हुआ है। और ये जो स्मार्टफोन है four G B sixty four G B वाला वेरिएंट, इसका प्राइसिंग है तकरीबन थर्टीन ट्रिपल नाइन। तो प्राइसिंग में थोड़ा सा डिफरेंस है। और ये जो दोनों smartphones हैं खास करके बजट फ्रेंडली ऑडियंस को टारगेट कर रहे हैं, तो इनमें से कौन सा स्मार्टफोन बेहतर है, चलिए चेक करते हैं, देखते रहिए। दोनों का प्राइसिंग काफ़ी अच्छा है, लेकिन Moto G thirty one one thousand rupees सस्ता है। और design की अगर बात करें तो दोनों ही smartphones काफ़ी इम्प्रेसिव दिखते हैं प्राइसिंग अगर आप कंसिडर करें तो। और अगेन जो design है ये सब्जेक्टिव मैटर है, तो मैं आप पे छोड़ देता हूँ कि आपको इनमें से किसका design सबसे बेस्ट लगा। मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि दोनों ही smartphones लाइट वेट भी है और स्लिम भी है। दोनों में 5000 थाउजेंड एम एच की बैटरी है उसके बावजूद। एक और चीज़, साइड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया हुआ है Redmi Note 10 पर, और ये जो Moto G31 smartphone है इस पर रियर साइड पर फिंगरप्रिंट सेंसर दिया हुआ है। तो अगेन आपका जैसा प्रेफरेंस होगा उसके हिसाब से आप जा सकते हैं। दोनों smartphones एंड्रॉयड 11 रन कर रहे हैं आउट ऑफ द बॉक्स, लेकिन एक बहुत बड़ा डिफरेंस ये है कि जो मोटो का स्मार्टफोन है इसमें स्टॉक एंड्रॉयड रन हो रहा है और ये माई यू एक्स यू आई के साथ में आता है। जो यूज़र एक्सपीरियंस है वो आपको मोटोरोला का ये जो जी थर्टी वन स्मार्टफोन है इस पर बेहतर मिलने वाली है। No ads, no bloatware, just pure Android experience. और मुझे लगता है कि ये एक बहुत बड़ा फैक्टर हो सकता है काफ़ी लोगों के लिए। Moto G31 पर जो माई यू एक्स है इसे आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इसके अलावा ये 100% मेड इन India है और इस पर ThinkShield for mobile run हो रहा है, जो कि बिजनेस ग्रेड सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। आजकल बहुत सारे लोग सिक्योरिटी के लेकर काफ़ी सीरियस हो चुके हैं, तो उनके लिए ये जो Moto G31 smartphone है ये बेहतर ऑप्शन होगा। दोनों smartphones full H D plus resolution के साथ में आते हैं और दोनों ही smartphones पर amoled display का उपयोग किया गया है। वैसे Moto G31 की जो क्वालिटी है ये थोड़ी सी बेहतर है, 700 निट्स ब्राइटनेस के साथ में आता है। धूप में ये अच्छे तरीके से विजिबल है। AMOLED स्क्रीन आज की तारीख में बहुत ही इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ज़्यादा करके लोग, खास करके ये जो बजट फ्रेंडली सेगमेंट है इसमें जो लोग हैं, स्टूडेंट्स हो या फिर वर्क फ्रॉम होम या फिर मूवी वॉच करने वाले, तो उनके लिए ये जो amoled display है ये काफ़ी बढ़िया रहने वाला है, बढ़िया एक्सपीरियंस मिलने वाला है। वैसे G31 पर हाइब्रिड स्लॉट दिया हुआ है। दोनों ही फोर जी smartphones हैं, डुअल वोल्टी सपोर्ट करते हैं। दोनों पर टाइप सी पोर्ट दिया हुआ है। दोनों ही smartphones पर 5000 थाउजेंड एम एच की बैटरी है जो कि आपको बढ़िया बैटरी लाइफ दे देगी। फास्ट चार्जिंग सपोर्टेड है। Moto G31 के साथ में 20 वॉट फास्ट चार्जिंग और Note 10 के साथ में 33 वॉट फास्ट चार्जिंग। यहाँ पर डेफिनेटली Note 10 को एडवांटेज मिलता है। लेकिन बैटरी लाइफ की अगर बात करें और क्योंकि जो Moto G31 smartphone है इस पर स्टॉक एंड्रॉयड रन हो रहा है, तो जो कंजम्पशन है वो काफ़ी कम रहेगा G31 पर। इसका मतलब ये है कि G31 पर आपको थोड़ा सा बेहतर battery performance मिलने वाला है। हार्डवेयर की अगर बात करें तो जो आर्किटेक्चर है वो भी अलग है दोनों ही smartphones पर। G31 पर MediaTek Helio G85 octa core processor का उपयोग किया गया है, जबकि Redmi Note 10 पर Snapdragon 678 प्रोसेसर का उपयोग किया गया है। ये जो Helio G85 है ये पावरफुल चिपसेट है इस सेगमेंट में और स्नैपड्रैगन 662 और 665 के comparison में काफ़ी अच्छा है। दोनों ही smartphones पर आप गेम्स खेल पाएंगे। अगर गेमिंग performance देखें तो जो Redmi Note 10 है इसका जो performance है ये थोड़ा सा बेहतर है, लेकिन अगर आप नॉर्मल तरीके से इन smartphones का उपयोग कर रहे हैं, गेमिंग यूज़र नहीं है, तो जो डिफरेंस है वो इतना ज़्यादा नहीं है। मोटो smartphones के साथ में आपको जेस्चर्स मिलते हैं जो कि एक यूनिक चीज़ है। कैमरा की अगर बात करें तो G31 पर ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया हुआ है, जिसमें 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है, f1.8 aperture के साथ में आता है, क्वाड पिक्सल टेक्नोलॉजी का उपयोग किया गया है और ये पहला स्मार्टफोन है इस सेगमेंट में जिसमें 8 मेगापिक्सल का सेंसर दिया हुआ है और ये जो लेंस है बेसिकली अल्ट्रा वाइड और डेप्थ सेंसर दोनों की तरह काम करता है। एक ही लेंस में दोनों features दिया हुआ है और एक 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस दिया हुआ है। Redmi Note 10 पर 48 मेगापिक्सल वाइड एंगल लेंस है, 8 megapixel ultra wide, 2 megapixel macro और 2 मेगापिक्सल डेप्थ सेंसर दिया हुआ है। तो G31 पर कम कैमराज है, लेकिन वो सारे features आपको देता है जो कि Note 10 पर आपको मिलता है। चलिए अब कैमरा क्वालिटी चेक करते हैं, दोनों का comparison करते हैं। तो ये है camera samples, left hand side Moto G31 और राइट हैंड साइड है Redmi Note 10। यहाँ पर Moto G31 का जो शॉट है इसमें 8 मेगापिक्सल सेंसर का उपयोग किया गया है डेप्थ के लिए, जिसके कारण ये ज़्यादा डिटेल्स कैप्चर कर रहा है। अभी देखिए ये एक और शॉट है। यहाँ पर दोनों ही smartphones ने काफ़ी अच्छा काम किया है। Redmi का जो कलर है ये थोड़ा सा बूस्टेड लग रहा है, जबकि Moto G31 का जो कलर है ये काफ़ी नेचुरल है। अब आप पर डिपेंड करता है कि आपको किस प्रकार का कलर पसंद आता है। तो यहाँ पर ऑफकोर्स थोड़ा सा आपको कलर डिफरेंस देखने को मिल रहा है। G31 का जो शॉट है ये काफ़ी नेचुरल है और Redmi Note 10 जो है ये वार्म टाइप का है। अगर आपको फोटोग्राफी का नॉलेज है तो आप ये जो कलर डिफरेंस है इसे ईजिली एडजस्ट कर पाएंगे। ये एक नॉर्मल शॉट है और यहाँ पर दोनों ही smartphones ने काफ़ी अच्छा काम किया है। और यही शॉट को अगर मैं वाइड एंगल मोड में शूट करूँ तो ये देखिए, ये है वाइड एंगल शॉट। वैसे जो डिफरेंस है ये ज़्यादा नहीं है। अगर आप सोशल नेटवर्क्स पर इन इमेजेस को शेयर कर रहे हैं तो आप शेयर कर सकते हैं। इनफैक्ट यहाँ पर जो कलर्स है मुझे ऑलमोस्ट सेम प्रकार के लग रहे हैं। तो ओवरऑल दोनों ही smartphones का जो कैमरा है काफ़ी अच्छा है और ख़ास करके आपको ये बजट फ्रेंडली प्राइस सेगमेंट में मिल रहा है। तो दोस्तों ये था comparison Moto G31 versus the Redmi Note 10। अगर आपको बढ़िया full H D plus AMOLED display चाहिए, बढ़िया कैमरा चाहिए, बढ़िया बैटरी लाइफ चाहिए और क्लीन ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए, सिक्योर सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस चाहिए जो कि आपको थिंक शील्ड देता है मोटो का ये G31 smartphone पर, और ये सब आपको सिर्फ बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में।
लेकिन अगर आप कोई ऐसा स्मार्टफोन ख़रीदना चाहते हैं जो कि गेमिंग फोकस्ड हो लेकिन बजट प्राइस में आता है, जिसका जो यूआई है वो इतना लाइट नहीं है, बहुत सारे प्री लोडेड ऐप्स आपको मिलने वाले हैं और ऑफ कोर्स कुछ एड्स भी होंगे उसमें। और इस हैंडसेट का प्राइसिंग वन थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा है, तो आप Redmi Note 10 के लिए जा सकते हैं। प्राइसिंग है थर्टीन ट्रिपल नाइन। तो इन दोनों smartphones में से आपको कौन सा स्मार्टफोन बेहतर लगा कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।